ऑलराइट बॉस, तो चालू करते हैं sfm का एक नया चैप्टर Mutual Funds. देखो वो कहते हैं ना, एक लाइन है, you love it you hate it but you can not ignore it. मैं आपको बताता हूँ Mutual Fund पे ये लाइन एकदम एग्जैक्टली बैठती है। देखो आप लोग जब भी क्वालिफाई करोगे उसके बाद आप लोग चाहे प्रैक्टिस चालू करें, आप लोग चाहे जॉब करें, चाहे अपना बिजनेस स्टार्टअप कुछ भी करें, एक चीज तो नक्की है कि आप लोग पैसा कमाने वाले हैं। ये जो पैसा आप कमाने वाले हो इसके अंदर से आप लोग सेविंग्स करने वाले हो, और ये जो सेविंग्स आप करने वाले हो इसमें से कुछ ना कुछ मनी आप डेफिनेटली इन्वेस्ट करने वाले हो। और जो आपका इन्वेस्टमेंट्स है ना, इसका एक part definitely definitely mutual funds होने ही वाला है। आपका एक रिलेशन बनने ही वाला है लाइफ में आगे Mutual Funds के साथ। तो ये चैप्टर सिर्फ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं पढ़ेंगे, ये चैप्टर को तो यार हमें अपने रियल लाइफ के अंदर अप्लाई करना है, उस हिसाब से भी हमारे को पढ़ने का ध्यान रखना है। देखो आप लोग अब फाइनल लेवल पर आ गए हो तो मैं मानता हूं कि Mutual Fund के लिए आपके दिमाग में क्लीन स्लेट तो डेफिनेटली नहीं है। आपको डेफिनेटली इसके बारे में कुछ ना कुछ आइडिया तो है ही, खास करके टीवी पे आजकल इसके बारे में इतने एडवर्टीजमेंट्स भी आ गए हैं, तो I am sure mutual fund के बारे में आपको कुछ तो आइडिया है। बट अपन लोग शुरू से स्टार्ट करते हैं एकदम layman terms के अंदर। देखो Mutual Fund के बारे में एकदम layman terms में अगर मैं बात करना स्टार्ट करूं तो बात कुछ ऐसी है कि देखो यार, हर इंसान का मन है कि कैपिटल मार्केट्स में पार्टिसिपेट करे, बराबर। और कैपिटल मार्केट्स में पार्टिसिपेट करने के लिए जो रॉ मटेरियल है ना, मान लेते हैं रॉ मटेरियल क्या है कैपिटल मार्केट्स में पार्टिसिपेट करने के लिए, पैसा। मान लेते हैं आपके पास पैसा भी है, पर प्रॉब्लम यह है कि आपके पास एक्सपर्टाइज की कमी है कि मैं पार्टिसिपेट करूं तो करूं कैसे, मैं कौन से स्टॉक्स पिक करूं। ये प्रॉब्लम कि भाई मुझे कैपिटल मार्केट्स में पार्टिसिपेट करना है, पार्टिसिपेट करने के लिए मेरे पास पैसे भी है, पर पार्टिसिपेट करूं कैसे, ये प्रॉब्लम है। तो इसका सोल्यूशन है mutual funds. So mutual funds क्या करते हैं, आप लोगों से पैसा कलेक्ट करते हैं, उस पैसे को इन्वेस्ट करते हैं, इन्वेस्टमेंट्स को कंटिन्यूअसली मॉनिटर करते हैं, जरूरत पड़े तो उसको चर्न भी करते हैं और मैक्सिमाइज हो जाए आपका रिटर्न उसकी कोशिश करते हैं, आपके कैपिटल्स को प्रोटेक्शन करने की कोशिश करते हैं कि कोई भी तरीके से आपके कैपिटल के अंदर डिक्लाइन ना आ जाए। So this is what mutual funds do. और अगर आपको कभी भी किसी को भी layman terms में समझाना है ना यार कि बॉस Mutual Fund क्या करता है, तो आप उसको यही बोलोगे कि देख तेरे को कैपिटल मार्केट्स में पार्टिसिपेट करने का अगर मन है पर ये नहीं पता कि कैसे पार्टिसिपेट करते हैं, तो कोई बात नहीं, अपना पैसा ले, Mutual Funds को दे, वो लोग तेरे ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर देंगे। अब देखो यहां पर एक बात समझना बहुत जरूरी है कि इवन दो आप अपना पैसा एक्सपर्ट्स को दे रहे हो, जो आपका पैसा मैनेज करेंगे, उसमें से इन्वेस्टमेंट्स करेंगे, मैक्सिमाइज रिटर्न करने की कोशिश करेंगे, कैपिटल प्रोटेक्शन करेंगे, इवन दो आप अपना पैसा एक्सपर्ट्स को दे रहे हो, बट that doesn't mean कि आपको लॉस नहीं हो सकता। एंड हाँ, बाय the way, अगर लॉस हुआ तो वो लॉस किसका है पता है ना, आप ही का है, पूरा का पूरा। उनकी कोई जिम्मेदारी नहीं है इसके लिए। वो ये पूरा काम करने के लिए एक छोटी सी फी या कमीशन आपसे चार्ज करेंगे। प्रॉफिट्स जो है वो भी आपके हैं, लॉसेस जो हैं वो भी किसके हैं, आपके ही हैं। ये बात जानना और समझना बहुत जरूरी है।
और इसीलिए सेबी ने मैंडेटरी कर दिया था कि भाई Mutual Funds का अगर कभी भी कोई भी एडवर्टीजमेंट आएगा ना तो एक डिस्क्लेमर देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि लोगों को यह लगने लग गया था यार कि मैं तो अपने पैसे एक्सपर्ट्स को दे रहा हूं, वो मैनेज कर रहे हैं, मस्त इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं, तो मेरे को लॉस कैसे हो सकता है। तो मैं आपको बताता हूं बॉस, मैंने इतने सालों के अंदर कैपिटल मार्केट्स में एक ही चीज समझी है कि जब बुल मार्केट होता है ना तब सभी लोग एक्सपर्ट होते हैं, पर जब बेयर मार्केट होता है ना तब असली एक्सपर्ट की पहचान निकल कर आती है। तो समझना it's okay, आपका पैसा ऐसा नहीं है कि आपने एक्सपर्ट्स को दिया है तो वो हमेशा ग्रो ही करने वाला है। लॉस होगा तो लॉस कंप्लीटली किसका है, आपका है। और इस बात को समझने के लिए, इस मिसअंडरस्टैंडिंग को क्लियर करने के लिए सेबी ने बहुत इंपॉर्टेंटली सारे Mutual Funds को बोला था कि जब भी आप लोग एडवर्टीजमेंट करोगे ना, एक डिस्क्लेमर देना पड़ेगा। वो डिस्क्लेमर क्या है पता है ना? Mutual funds are subject to market risks, please read all scheme related documents carefully. ये जो डिस्क्लेमर है पता है, इसकी भी एक मस्त स्टोरी है। आप लोगों ने अगर भी अर्ली Mutual Funds के ऐड देखे होंगे ना, अर्ली Mutual Funds के ऐड, तो मस्त Mutual Fund का ऐड आता था, वो एक मिनट का या दो मिनट का या डेढ़ मिनट का जितना भी हो, मस्त ये ऐड आता था। फिर ये सेबी की रिक्वायरमेंट थी कि ये लाइन बोली जानी चाहिए। और आप तो जानते हो कि एडवर्टीजमेंट में जितने सेकंड्स का आपका ऐड है उतना खर्चा लगेगा। Mutual Fund कंपनी बिल्कुल भी नहीं चाहती थी कि उनका खर्चा एडवर्टीजमेंट का बढ़े, तो वो क्या करते थे, मस्त पूरा ऐड एक मिनट का जो होता था वो चलाते थे। उसके बाद एक सेकंड, आधे सेकंड में एकदम फटाफट ये लाइन बोल देते थे कि mutual funds are subject to market risk, please read all scheme related documents carefully. एकदम फटाफट ये लाइन आ जाती थी और एडवर्टीजमेंट खत्म हो जाता था। धीरे धीरे लोगों को समझ में आया कि यार इन्वेस्टर एजुकेशन भी कोई चीज होती है, बराबर। जस्ट because ये एक डिस्क्लेमर रिक्वायरमेंट है तो बोल के हम एडवर्टीजमेंट का पैसा बचाने के लिए एकदम खटाखट ये लाइन बोल दे रहे हैं, तो ये अच्छी बात नहीं है। इन्वेस्टर एजुकेशन भी कोई एक चीज है यार। तो धीरे धीरे आप आजकल आज देख रहे हो कि जब भी Mutual Fund का एडवर्टीजमेंट आता है, ये लाइन बहुत ही स्लोली केयरफुली एक ऐसी वॉइस में बोली जाती है कि आप ना चाहते हुए भी इस पर अटेंशन दें। एंड कट टू टुडे अगर मैं आपको बोलूं तो even celebrities are promoting mutual fund. आपने देखा हो तो भाई सचिन पाजी, अपने सीएसके के थाला, रोहित शर्मा, ये सारे के सारे जो लोग हैं वो एडवर्टीजमेंट्स के आ रहे हैं जिसके अंदर वो लोग बोल रहे हैं Mutual Funds सही है। Imagine the amount of investment India is going to see in the upcoming years in mutual funds. तो देखो, this was everything about mutual funds in layman terms. Chapter शुरू करने के पहले मुझे लगा यार ये एक डिस्कशन जरूरी है अपने बारे में, थोड़ा सा Mutual Funds के बारे में layman terms में आपको एक ग्रास्प होना जरूरी है, and that is why this is what we did in this video. Next video में आपके साथ मैं एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज शेयर करने वाला हूं। कभी ये सोचा है कि अगर मुझे खुद का Mutual Fund स्टार्ट करना है, मैं ये नहीं बात कर रहा कि मुझे Mutual Fund में इन्वेस्ट करना है, ये नहीं बोल रहा, मैं ये बोल रहा हूं कि suppose if you want to start a mutual fund where people invest, तो how do you build a mutual fund? Next video में एक ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज हम देखने वाले हैं, how can I establish a mutual fund.